ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ, ଆଜିକାଲିର ଫାଷ୍ଟ ଲାଇଫ୍ ଏବଂ ଲାଇଫଷ୍ଟାଇଲ୍ ଭିତରେ ଅନେକ ସମୟରେ ଆମେ ଅନେକ ଦୁରାରୋଗ୍ୟର ଶିକାର ହେଇଥାଏ। ତା ଭିତରୁ କିଛିର ଚିକିତ୍ସା ଖୁବ୍ ଜଲ୍ଦି ହେଇଯାଇଥାଏ ଏବଂ କିଛି ରୋଗର ଚିକିତ୍ସା ପାଇଁ ଗୋଟେ ଲମ୍ବା ସମୟ ବା ଅବଧି ଲାଗିଥାଏ। ସେ ଭିତରୁ ଗୋଟିଏ ହେଉଛି ପ୍ୟାରାଲିସିସ୍। ତେବେ କ'ଣ ଇଏ ପ୍ୟାରାଲିସିସ୍ ଆଟାକ୍, କେମିତି ଏହାର ଲକ୍ଷଣ ରହିଥାଏ ଏବଂ କେଉଁମାନଙ୍କୁ ପ୍ୟାରାଲିସିସ୍ ଆଟାକ୍ ହେବାର ସମ୍ଭାବନା ଅଧିକ ଥାଏ, ଏ ସବୁ ପ୍ରଶ୍ନକୁ ନେଇକି ଆମେ ଆଲୋଚନା କରିବା। ଆମ ସହିତ ଆଜି ଆମର ଡକ୍ଟର ରହିଛନ୍ତି, ସାଙ୍ଗରେ ଆମର ଅତିଥି ରହିଛନ୍ତି ଡାକ୍ତର Tejus Rao ରହିଛନ୍ତି, neuro surgeon and neuro interventionist, Hitech Medical College and ହସ୍ପିଟାଲରୁ। सर, बहुत बहुत स्वागत आपका Fit Rahu Odisha में। तो सबसे पहले ये जानना चाहेंगे कि ये पैरालिसिस का जो स्ट्रोक होता है ये होता क्या है, ये किस कौन से लेवल पे जाने से ये होता है?
तो स्ट्रोक एक अहम बीमारी है, तो इसके बारे में जानना बहुत इम्पोर्टेंट है।
जी।
आम भाषा में इसको पैरालिसिस या लकवा बोलते हैं।
जी।
तो जिसको भी स्ट्रोक होता है उनको एक तरफ का हाथ पैर काम नहीं करना, मुंह टेढ़ा हो जाना, ज़बान लड़खड़ाना, ऐसा प्रॉब्लम्स होते हैं उनको।
जी। हम्म।
तो स्ट्रोक इसलिए अहम है क्योंकि विश्व में नॉन कम्युनिकेबल डिसीजेस बोलते हैं, उसमें ये दूसरा कारण है मौत का। सो फर्स्ट आता है हार्ट अटैक, सेकंड आता है स्ट्रोक।
हम्म। जी।
और फिजिकल डिसेबिलिटी, मतलब उनको काम रोज़गार नहीं कर पाना, इसका ये प्राइमरी रीज़न है।
हम्म। हम्म।
सो स्ट्रोक के बारे में लोगों को एजुकेट करना है और इसके बारे में जानकार रहना बहुत इम्पोर्टेंट है।
जी। हम्म। जी। ଦର୍ଶକମାନଙ୍କୁ ଏଠି କହିବା ପାଇଁ ଚାହିଁବୁ, ଯଦି ଆପଣଙ୍କର ପ୍ୟାରାଲିସିସ୍ର ସମସ୍ୟାକୁ ନେଇକି କିଛି ବି ପ୍ରଶ୍ନ ରହିଛି ବା କିଛି ଆପଣ କ୍ଲିୟର ହେବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛନ୍ତି, କିଛି ଆଡ଼ଭାଇସ୍ ନେବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛନ୍ତି, ତେବେ ବର୍ତ୍ତମାନ ସ୍କ୍ରିନ୍ରେ ଯେଉଁ ଫୋନ୍ ନମ୍ବର ଦିଆଯାଇଛି ଆପଣ ସିଧାସଳଖ ସେ ନମ୍ବରରେ କଲ୍ କରିପାରିବେ ଏବଂ Dr. Tejus Raoଙ୍କ ସହିତ କଥା ହେଇପାରିବେ। Neuro surgeon and neuro interventionist, Hitech Medical College and Hospital ଆମ ସହିତ ଆଜି ଅତିଥି ରହିଛନ୍ତି। तो इसके बाद तो ये होता है कि आप एक जिनको कार्डियक का इशू रहता है या हार्ट डिजीज रहता है, क्या ये ज़्यादा इसके लिए प्रोन होते हैं, इनको ये ज़्यादा होने की संभावना होती है?
हाँ, तो स्ट्रोक तो दो तरफ के होते हैं।
जी।
एक है स्ट्रोक जो शिरा बोलते हैं, ब्लड वेसल, और शिरा फट जाना, rupture of the blood vessels, उसके वजह से स्ट्रोक होता है।
हम्म। जी।
नहीं तो ये ब्लॉक हो जाना, ये ब्लड वेसल ब्लॉक हो जाना, वो दो तरफ के स्ट्रोक हैं। तो जो स्ट्रोक ब्लॉक होते हैं, ब्लॉक के वजह से होते हैं या ब्लड वेसल जैम होते हैं, वो क्लॉट जो है ब्लड वेसल जो नेक में होते हैं उससे भी ऊपर आ सकता है, नहीं तो जो हार्ट से क्लॉट है उससे भी आ सकता है।
हम्म हम्म हम्म
तो हार्ट हार्ट का भी एक रीज़न है स्ट्रोक होने का।
हम्म हम्म। तो इसके Symptoms क्या होते हैं, लक्षण क्या होते हैं, कैसे पता चले कि हाँ ये चीज़ है तो हो सकता है कि इनको कभी पैरालिटिक अटैक हो जाए, तो ये हम कैसे जाने, एक नॉर्मल इंसान कैसे जाने?
हाँ, सो ब्रेन में बहुत सारे सेंटर्स होते हैं, हर सेंटर का एक एक काम रहता है।
जी। जी।
तो जिस सेंटर को पे अफेक्ट हुआ है उसके हिसाब से उनको Symptoms होते हैं।
हम्म।
सो, जैसे अगर उनको एक तरफ का हाथ पैर नहीं हिलना, ज़बान लड़खड़ाना, कुछ लोगों को इम्बैलेंस होता है, कुछ लोगों का आंख नहीं दिखता है।
हम्म।
सो सेंटर पे डिपेंड करता है।
हम्म। हम्म।
बहुत कॉमन चीज़ जो हम देखते हैं, लोग बोलते हैं मैं बैठ के चाय पी रहा था, चाय का कप हाथ से गिर गया, या खड़े हुआ था मैं अचानक एक तरफ वीकनेस हो गया और मैं गिर गया।
जी। जी जी। हम्म।
बहुत सारे लोग वेकअप स्ट्रोक बोलते हैं, नींद में उनको स्ट्रोक हो जाता है।
अच्छा।
तो जब उठते हैं नींद से तब उनको पता चलता है बात नहीं कर पा रहे हैं, हाथ पैर नहीं हिल रहे हैं।
हाँ। हाँ।
ये पर, ये कॉमन प्रेजेंटेशन है।
तो ये ए, अ, क्या ऐसा हमेशा होता है कि पता नहीं चल, जैसे आपने बोला कि सोते हुए भी स्ट्रोक हो जाता है, तब तक तो इंसान को पता भी नहीं चलेगा कि हाँ उसको कुछ हो रहा है, वो किसी को बुलाने से पहले या कोई हेल्प लेने से पहले फिर मॉर्निंग को पता चलता है कि उनका एक हाथ या पैर नहीं चल रहा है या बात नहीं कर पा रहे।
हाँ, सही है, सही।
तो इसके ऊपर भी थोड़ा सा और विस्तार से आपसे जानेंगे। कॉलर हमारे साथ जुड़ रहे हैं सर, पहले कॉल ले लेते हैं। अ, ସତ୍ୟବାନ ଆମ ସହିତ ରହୁଛନ୍ତି, ବ୍ରହ୍ମଗିରିରୁ କଲ୍ କରିଛନ୍ତି। ସତ୍ୟବାନ, କୁହନ୍ତୁ କ'ଣ ପ୍ରଶ୍ନ ରଖିବା ପାଇଁ ଚାହିଁବେ? Dr. Tejus Rao ଅଛନ୍ତି ଆମ ସହିତ। ସତ୍ୟବାନ, ଟିଭିର ଭଲ୍ୟୁମ୍ କମ୍ କରିଦିଅନ୍ତୁ, ତାପରେ ପ୍ରଶ୍ନ ରଖନ୍ତୁ।
ହ୍ୟାଲୋ।
ଆଜ୍ଞା କୁହନ୍ତୁ।
ଆଜ୍ଞା, ମୋର ଏଇ ଫିଟ୍ସ ଅଛି ତ।
ହଁ।
ହଁ, ଫିଟ୍ସ ଅଛି, ବହୁତ ଦିନ ହେଲାଣି ମେଡ଼ିସିନ ଖାଇଲିଣି।
ଆଚ୍ଛା, ଫିଟ୍ସ ଅଛି ଆପଣଙ୍କର, ପ୍ୟାରାଲିସିସ୍ର ଚାନ୍ସ ଅଛି କି ନାହିଁ ଆପଣ ଜାଣିବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛନ୍ତି? ଆଜ୍ଞା ଆଜ୍ଞା, इनको फीट्स है, वो जानना चाहते हैं कि पैरालिसिस हो सकता
हाँ, तो मतलब ब्लड वेसल जब रप्चर होता है, तो शिरा जब फट जाता है तो उसमें भी एक तरफ के स्ट्रोक में फिट्स भी आ सकते हैं।
है। हम्म, हम्म, हम्म,
तो उनको इन्वेस्टिगेट करना बहुत ज़रूरी है कि फिट्स क्यों आ रहा है, ये उनका स्ट्रोक का संभावना है, तो उनको स्कैन करना पड़ेगा, ब्लड टेस्ट करना पड़ेगा, तभी पता चलेगा कि उनको स्ट्रोक हो सकता है कि नहीं।
जी। हम्म, कि क्या जी हाँ।
जिनको स्ट्रोक हुआ है उनको फिट्स हो सकता है, तो उनको रूल आउट करना पड़ेगा इन्वेस्टिगेट करके।
अगर किसी को बहुत सी जगह पे देखा गया है कि बच्चे जो होते हैं या फिर एक पर्टिकुलर टाइम पे फिट्स आने शुरू हो जाते हैं, वो ब, ब, स्टार्टिंग से ना भी रहें तो कभी फिट्स अगर एक बार शुरू हो गया तो वो थोड़ा सा लंबा खींचता है अगर आपका ट्रीटमेंट सही टाइम पे नहीं होता हो पाता है। तो वहाँ पे कितने पॉसिबिलिटी है कि उनको पैरालिट मेजर पैरालिटिक अटैक्स आ सकते हैं? आप आपने जैसे बोला कि कुछ कम टाइम्स के लिए होते हैं, then वो ठीक हो जाते हैं, लेकिन कुछ लंबा चलता है।
हम्म, सही है, सही,
तो ये वेरिएशंस का पता जनरली हम लोगों को नहीं चल पाता है।
सही,
तो जिनको फीट्स है या आते हैं स्ट्रोक्स फीट्स के आते हैं, क्या ये संभावना ज़्यादा है उनके उनमें कि उनको पैरालिटिक अटैक भी आ सकता
हाँ। तो ब्रेन में क्या होता है, जैसे आप कहीं भी घाव हो उसके बाद स्कारिंग होता है, उधर स्कारिंग होता है।
है? जी।
वैसे ही जब स्ट्रोक होता है ब्रेन में, ब्रेन का टिश्यू, वो न्यूरॉन्स जो बोलते हैं, उसमें स्कारिंग होता है, वही अबनॉर्मल डिस्चार्जेस करते हैं, उसके वजह से स्ट्रोक होता है, उनको फिट्स आता है।
जी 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 जी। हम्म
तो जैसे स्ट्रोक गोल्डन आवर बोलते हैं, उसके अंदर अगर पहुंच गए पेशेंट हॉस्पिटल को, हमें क्लॉट सब डिसॉल्व कर सकते हैं या क्लॉट निकाल सकते हैं और ये स्कारिंग रिड्यूस कर सकते हैं।
हम्म। जी।
जब ये स्कारिंग रिड्यूस होता है तो फिट्स का संभावना कम हो जाता है इनमें।
जी, ये गोल्डन आवर क्या होता है ये भी जानना है सर आपसे, क्योंकि नॉर्मली ज़्यादातर देखा गया है कि ये समय जो है लोग मिस कर जाते हैं और खुद से कुछ करने की कोशिश करते हैं, तब तक लेट हो जाता है और ट्रीटमेंट सही टाइम पे शुरू नहीं हो पाता।
हम्म, सही।
बिल्कुल हम इसके ऊपर भी चर्चा करेंगे आगे। अनंत ଆମ ସହିତ ଜଣେ କଲର ଯାଜପୁରରୁ ଯୋଡ଼ି ହେଉଛନ୍ତି। ଅନନ୍ତ କୁହନ୍ତୁ, ଆପଣଙ୍କର କ'ଣ ସମସ୍ୟା ରହିଛି?
ସାର୍ଙ୍କୁ ମୋର ତ ନମସ୍କାର, ଆପଣଙ୍କୁ ବି ମଧ୍ୟ।
ଆଜ୍ଞା କୁହନ୍ତୁ।
ରାଓ ସାର୍ଙ୍କୁ ମୋର ଖାଲି ପଚାରୁଛି, ଯେଉଁ ହାତ ଗୋଡ଼ ଗୁଡ଼ା ମୋର ପୁରା କେଣ୍ଟା କେଣ୍ଟା ହେଇଯାଉଛି, ଆମର ବୟସ ଅଡ଼ଚାଳିଶ ଅଣଚାଳିଶ ବର୍ଷ ହେଲାଣି, ଆଉ ସେଇ ଯେଉଁ ପୁରା ମାନେ କେଣ୍ଟା କେଣ୍ଟା ମାନେ କ'ଣ କହିଲ, ପୁରା ହାତ ଗୋଡ଼ ଗୁଡ଼ା ସ୍ନାୟୁ ଗୁଡ଼ା କାମ କରୁନି, ହାତ ଗୋଡ଼।
ହୁଁ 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 ହୁଁ
ହୁଁ ସେଇଟା କି ପାରାଲିସିସ୍ ସେଇ ଟାଇପ୍ର ବେମାରୀ କି ସେଇଟା?
स्टिफनेस, स्टिफ स्टिफ ହେଇଯାଉଛି ହାତ ଗୋଡ଼ ଗୋଡ଼?
ହଁ, ଷ୍ଟ୍ରିପ୍ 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 ହାତ ଗୋଡ଼ ପୁରା ଷ୍ଟ୍ରିପ୍ ହେଇଯାଉଛି।
हाँ बिल्कुल। ये ये
ଆଉ ଗୋଡ଼ ବି ହେଉଛି, ହାତ ବି ହେଉଛି, ପନ୍ଦର ମିନିଟ୍ କୋଡ଼ିଏ ମିନିଟ୍ ନୁହଁ, ଅଧଘଣ୍ଟେ ପଇଁଚାଳିଶ ମିନିଟ୍ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ସେ ଷ୍ଟ୍ରିପ୍ ହେଉଛି।
अच्छा।
ସେଇଟା ବି ପାରାଲିସିସ୍ ହେଇପାରେ କି? ସାର୍ଙ୍କ ରାଓ ସାର୍ଙ୍କ ପାଇଁ ମୋର ଗୋଟେ ନମ୍ବର ଅଛି ପ୍ରଶ୍ନ।
ओके, बिल्कुल बिल्कुल, ମୁଁ ଆପଣଙ୍କ ପ୍ରଶ୍ନ ପହଞ୍ଚେଇ ଦଉଛି ରାଓ सर पर्यंत। 48 49 इनका एज है, स्टिफनेस आ जाता है कभी कभी बॉडी में, 15 टू 20 मिनट्स तक ये रहता है बॉडी में, कभी कभी हाथ पैर ऐसे।
हम्म, कभी कभी फिटनेस आ जाता है। अच्छा अच्छा अच्छा, ओके।
तो ये पूछ रहे हैं कि चांसेस के क्या रहते हैं?
हाँ, तो जिनका भी मोर देन फोर्टी इयर्स है उनको एनुअल हेल्थ चेक करना बहुत इंपॉर्टेंट है।
हम्म। जी।
एनुअल हेल्थ चेक में कोलेस्ट्रॉल लेवल क्या है, उनको डायबिटीज़ है, हाइपरटेंशन है, ये सब रूल आउट करना पड़ेगा और उनका हार्ट का भी चेकअप करना पड़ेगा, रिदम कैसा है हार्ट का।
हम्म। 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 जी।
तो जो स्टिफनेस होता है, स्टिफनेस प्रॉब्लम ब्रेन में भी हो सकता है या सर्वाइकल स्पाइन बोलते हैं, वो गर्दन के जगह पे जिधर नस आता है उधर में भी प्रॉब्लम हो सकता है इनको।
हम्म। जी।
तो बेटर है मैं उनको एडवाइस करूंगा कि आप एक बार हेल्थ चेकअप करवाइए, ब्लड टेस्ट और स्कैनिंग करवाइए, उससे मदद मिलेगा।
हम्म। तो इग्नोर करना सही नहीं होगा इस टाइम पे। जैसे वे बोल रहे हैं कि उनको होता है, हम स्टिफनेस आ जाता है बॉडी में, कई बार हम बहुत हल्के से इसको लेते हैं कि चलो हो गया फिर ठीक हो गया, तो इतना हल्के में नहीं लेना चाहिए।
हम्म, हम्म, सही।
तुरंत किसी ना किसी डॉक्टर से आप, आपके पास जो भी डॉक्टर है आप पहले उनसे मिल सकते हैं, फिर ଆପଣ ସେଠୁ ତାଙ୍କଠୁ ଆଡଭାଇସ୍ ନେଇପାରନ୍ତି, ତାଙ୍କର ପରାମର୍ଶ ନେଇପାରନ୍ତି ଏବଂ ଆଗକୁ ପରବର୍ତ୍ତୀ ଟ୍ରିଟମେଣ୍ଟ ପାଇଁ ମଧ୍ୟ ଆପଣ ଯାଇପାରନ୍ତି।
इसको
ଆଶା କରୁଛି ଅନନ୍ତ ଆପଣଙ୍କୁ ଆପଣଙ୍କର ପ୍ରଶ୍ନର ଉତ୍ତର ମିଳିଯାଇଥିବ।
इसको ट्रांस
ଆମ ସହିତ ଶ୍ରୀକାନ୍ତ ରହୁଛନ୍ତି ଫୁଲବାଣୀର ଆଉ ଜଣେ କଲର। ଶ୍ରୀକାନ୍ତ କୁହନ୍ତୁ, କ'ଣ ଆପଣଙ୍କର ସମସ୍ୟା ରହୁଛି?
ମ୍ୟାଡ଼ାମ୍ ମୋର ପଛ ପଟର ବ୍ୟାକ୍ ପେନ୍ ଟିକେ ହେଉଛି।
ହଁ,
ମାନେ ସେ ନ୍ୟୁରୋଲୋଜି ତରଫରୁ ହିଁ ହେଉଛି ବୋଲି ମୁଁ ଭାବୁଛି ତା ପାଇଁ କ'ଣ?
ଆପଣ ନ୍ୟୁରୋରେ ଦେଖାଉଛନ୍ତି ଏବେ ବ୍ୟାକ୍ ପେନ୍ ପାଇଁ?
ହଁ ହଁ ଦେଖାଉଛି।
ଆଜ୍ଞା, ତ ଡକ୍ଟର ଆପଣଙ୍କୁ କ'ଣ ଆଡଭାଇସ୍ କରିଛନ୍ତି?
ଶୁଭିଲାନି ଆଜ୍ଞା।
ମ୍ୟାଡ଼ାମ୍
ଆଜ୍ଞା, ଆପଣଙ୍କ କଥା ସ୍ପଷ୍ଟ ହଉନି।
ମ୍ୟାଡ଼ାମ୍ ବ୍ୟାକ୍ ପେନ୍ ଯେଉଁ ରହୁଛି ତା ପାଇଁ ମାନେ କ'ଣ ଏଇଟା ପାଇଁ କ'ଣ ପ୍ରତିକାର କ'ଣ ଅଛି?
अच्छा सर, इनका चल रहा है ट्रीटमेंट, इनका बैक, हाँ बैक एक है।
Problem back pain, back pain और स्ट्रोक उतना रिलेटेड नहीं है, ये स्पाइन प्रॉब्लम है।
हाँ, ये ये हर चीज़ जी जी जी।
तो ये स्पाइन प्रॉब्लम है तो usually back pain common reasons है इनका, डिस्क स्लिप डिस्क बोलते हैं या कुछ थोड़ा फ्रैक्चर हो जाना उधर, इसके वजह से बैक पेन होता है।
हम्म
इसका मेन ट्रीटमेंट है फिजियोथेरेपी।
हम्म
तो उनको बैक एक्सरसाइजेस सभी करना पड़ेगा। उनको आवाज़ सुन के लग रहा है कि यंग एज है, तो उनका लाइफस्टाइल और फिजियोथेरेपी सही करेंगे तो ये पूरा दवाई से हंड्रेड परसेंट ट्रीटमेंट होने वाला चीज़ नहीं है।
हम्म नहीं है जी, दोनों से दोनों से इम्प्रूवमेंट आसा।
ये मेनली फिजियोथेरेपी और लाइफस्टाइल से ही इम्प्रूवमेंट होगा दोनों से, यही बहुत इंपॉर्टेंट है।
जी जी। ସୁକାନ୍ତ ଆଉ ଜଣେ କଲର ରହୁଛନ୍ତି, ଏରସମାରୁ କଲ୍ କରିଛନ୍ତି। ସୁକାନ୍ତ କୁହନ୍ତୁ, ଆପଣଙ୍କର କ'ଣ ସମସ୍ୟା ରହୁଛି?
ଆଜ୍ଞା ଆଜ୍ଞା ସାର୍ଙ୍କୁ ନମସ୍କାର ଆଜ୍ଞା।
ଆଜ୍ଞା ନମସ୍କାର।
ଆଜ୍ଞା ସାର୍ ଯାହା ହଉ ଆପଣ ସାର୍ଙ୍କୁ ଆଣିକିରି ବହୁତ ବଡ଼ ଭଲ ପ୍ରୋଗ୍ରାମ୍ ଗୋଟେ କରିଛନ୍ତି। କାହିଁକିନା ଆମର ଆମର ଏପଟେ ଯେତେବେଳେ ବି ପାରାଲିସିସ୍ ହୁଏ ତେଜସ୍ ରାୟ ମାନେ ଜାଣିଛନ୍ତି ଆଉ ବୋଧେ କିଛି ଜାଣିନାହାନ୍ତି ବାହାରକୁ ଗଲେ।
ହୁଁ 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 ହୁଁ
ସାର୍ଙ୍କୁ ବହୁତ ବହୁତ ନମସ୍କାର। ସାର୍ ଆମର ପ୍ରଥମ ଆମେ କେମିତି ଜାଣିବା ଯେ ଆମକୁ ପାରାଲିସିସ୍ ଆଟାକ୍ ହେବାକୁ ଯାଉଛି? ତାର କ'ଣ ସବୁ ଟ୍ରିଟମେଣ୍ଟ କଲେ ଆମେ ସେଇଟାକୁ ରିକଭରି କରିପାରିବା?
ବିଲକୁଲ ସାର୍ ତ ଏ ପ୍ରଶ୍ନ ଆରମ୍ଭରୁ ଉତ୍ତର ଦେଇ ସାରିଛନ୍ତି, ମୁଁ ପୁଣି ଅନୁରୋଧ କରିବି ସାର୍ଙ୍କୁ ଆଉ ଥରେ ଆପଣଙ୍କର ଏ ପ୍ରଶ୍ନର ଉତ୍ତର ଦେବେ। सर, इनका तो पहले ये कहना है कि आपके आपके नाम के चर्चे बहुत हैं और आप आज इस शो में आए हैं तो वो इसके लिए आपको धन्यवाद कर रहे हैं।
हम्म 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 थैंक यू।
साथ ही साथ वो ये जानना चाह रहे हैं कि Symptoms, जैसे हमने पहले से आपको पूछा था, कैसे किसी को पता लगे कि हाँ मुझे पैरालिटिक अटैक हो सकता है, ऐसा कोई सिम्टम है जो पहले से बताए कि हाँ इसको जाके आगे ये लीड हो सकता है?
हाँ हाँ हो सकता तो तो उसका रिस्क फैक्टर्स हमें समझना चाहिए क्या क्या।
जी।
पहला चीज़ जो वो पूछे हैं प्रॉपर आंसर है ट्रांसिएंट इस्कीमिक अटैक या मिनी स्ट्रोक बोलते हैं उसको।
हम्म
इसमें क्या होता है, उनको थोड़ा सा पैरालिसिस वीकनेस होता है हाथ में जो विद इन आवर्स इंप्रूव हो जाते हैं।
जी।
तो लोग इसको बहुत लाइटली लेते हैं, नॉर्मल हो गया अभी मैं ठीक हो गया।
हम्म हम्म
ये ट्रांसिएंट इस्कीमिक अटैक लाइटली नहीं लेना है क्योंकि अगले बार जब स्ट्रोक होता है इनको मेजर स्ट्रोक हो सकता है, तो उनको तुरंत न्यूरोलॉजिस्ट या न्यूरोसर्जन के पास जाना है और इन्वेस्टिगेट करवाना पड़ेगा।
हम्म हम्म।
और स्ट्रोक के Symptoms में जैसे पहले बताया था, हैंड वीकनेस, हाथ का वीकनेस, पैर का वीकनेस, सुन पड़ना भी, हाँ वही सेंटर पे हाथ और पैर का सुन पड़ना ये भी होता है इसका स्ट्रोक का Symptoms.
ये सुन पड़ना भी होता है कभी, हाथ का सुन पड़ना भी रहता है। जी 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 बिल्कुल। और क्या क्या Symptoms है और ज़्यादा से ज़्यादा हम जानना चाहेंगे, ये जो गोल्डन आवर होता है हम डिले कर लेते हैं, हम हमें लेट हो जाए डाक्टर पर्यंत पहुंचिବା ପାଇଁ, ତାର ପରିଣାମ ଆମକୁ ବା ଆମ ପରିବାରର जो भी सदस्य पैरालिटिक अटैक ହେଇଥାଏ ଯେଉଁମାନଙ୍କୁ, ସେମାନଙ୍କୁ ୟାର ବହୁତ ଗୋଟେ ବଡ଼ ମୂଲ୍ୟ ଦେବା ପାଇଁ ପଡ଼ିଥାଏ। ତେବେ ଏ ଗୋଲ୍ଡେନ୍ ଆୱାର କ'ଣ ୟା ବିଷୟରେ ମଧ୍ୟ ଚର୍ଚ୍ଚା କରିବା। Dr. Tejus Rao ଅଛନ୍ତି ଆମ ସହିତ, neurosurgeon and neuro interventionist, Hitech Medical College and Hospital ଆଜି ଆମ ସହିତ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମରେ ଅଛନ୍ତି। କିନ୍ତୁ ଆମ ସହିତ ଆଜି ରହିଛନ୍ତି doctor Tejas Rao, neurosurgeon and neuro interventionist, Hitech Medical College and ହସ୍ପିଟାଲରୁ।
ଏବଂ ଆପଣମାନଙ୍କ ପ୍ରଶ୍ନର ଉତ୍ତର ମଧ୍ୟ ଲଗାତାର ଦେଇ ଚାଲିଛନ୍ତି। ତେବେ ପଚାରିବା କି ଯେଉଁ ଗୋଲ୍ଡେନ୍ ଆୱାର ଡକ୍ଟର କହୁଛନ୍ତି, ସେ ଗୋଲ୍ଡେନ୍ ଆୱାର କ'ଣ ଏବଂ ପ୍ୟାରାଲିଟିକ୍ ଆଟାକ୍ ଯେଉଁମାନଙ୍କୁ ହେଇଥାଏ ସେମାନଙ୍କ ପାଇଁ କେତେ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ଟାଇମ୍ ଫ୍ୟାକ୍ଟର, समय ଭିତରେ ଟ୍ରିଟମେଣ୍ଟ ଆରମ୍ଭ ହେବା କେତେ आवश्यक। सर, जैसे कि आप बोल रहे थे कि एक गोल्डन आवर एक होता है, उसके बीच अगर ट्रीटमेंट शुरू होता है तो फायदा पेशेंट को मिलता ही मिलता है। ये गोल्डन आवर क्या है, हमें कैसे पता चले कि ये टाइम स्पैन जो है ये गोल्डन आवर है?
तो गोल्डन आवर मतलब अभी दो टाइमलाइन है, एक है फोर एंड हाफ आवर्स।
जी
तो जब ब्रेन में सेल्स जो बोलते हैं न्यूरॉन्स हैं, तो इनको ऑक्सीजनेशन चाहिए वर्क करने के लिए।
जी
जब ब्लड वेसल ब्लॉक हो जाता है तो ऑक्सीजन मिलना इन सेल्स को बंद हो जाते हैं, तो सेल्स मरने लगते हैं, सेल डेथ होते हैं।
हम्म हम्म
तो within four and half hours, three to four and half hours अगर पेशेंट पहुंच गए हॉस्पिटल को, न्यूरो केयर सेंटर बोलते हैं, जिसमें न्यूरो सर्जन, न्यूरोलॉजिस्ट सभी अवेलेबल हैं, स्कैनिंग फैसिलिटीज़ हैं, तो नस से ही इंजेक्शन देके उसको बर्स्ट कर सकते हैं, वो जो भी ब्लॉक है उसको डिसॉल्व कर सकते हैं।
हम्म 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 जी हम्म हम्म हम्म
तो इसका डिसॉल्व करने का चांसेस है अराउंड थर्टी टू फोर्टी परसेंट होता है।
हम्म
उसका नेक्स्ट आता है न्यूरो इंटरवेंशन।
हम्म
न्यूरो इंटरवेंशन मतलब हम जैसे हार्ट का एंजियोग्राम्स, एंजियोप्लास्टी, स्टेंटिंग करते हैं, वैसे ही ये फेमोरल आर्टरी बोल के है पैर में, उससे ब्रेन को ये कैथीटर और वायर लेके जाके इसको डिसॉल्व कर सकते हैं।
जी हम्म हम्म
ये इसका टाइमलाइन है सिक्सटीन आवर्स से ट्वेंटी फोर आवर्स तक कर सकते हैं, रिसेंट स्टडीज़ ने दिखाया है।
हम्म
तो गोल्डन आवर एज सच बोलते हैं फोर एंड हाफ आवर्स को। अभी एक्सटेंडेड टाइम है सिक्सटीन टू ट्वेंटी फोर आवर्स तक फर्दर ट्रीटमेंट का।
तो वो फर्दर ट्रीटमेंट का होता है, लेकिन तुरंत अगर इंटरवेंशन होता है तो वो फोर एंड हाफ आवर्स के।
Within six four and half hours में इंजेक्शन देना है।
हाँ
ये इंटरवेंशन भी तुरंत ही होता है।
हाँ
ये विद इन सिक्सटीन आवर्स अगर वो हॉस्पिटल पहुंच गए तो हम ये क्लॉट भी निकाल सकते हैं।
हम्म अच्छा, ज़्यादातर ये होता है, अगर Odisha की बात हम करें तो इंटीरियर इलाकों में लोगों को फीड्स आते हैं, बच्चे हो गए या फिर बड़े हो गए, ये एक नॉर्मल बात हो जाती है। गांव में हमने बहुत बार देखा है कि लोग उसको अपनी तरीके से ट्रीट करना शुरू कर देते, किसी ने चम्मच डाल दिया, किसी ने कुछ कर दिया, तो ये करते रहते हैं, लेकिन उस टाइम पे वो ये ज़रूरी नहीं समझते कि वो हॉस्पिटल जाएँ।
हम्म, सही है, सही है,
तो उनके लिए आप क्या एडवाइस करेंगे?
सही
और सबसे बड़ी बात है कि तुरंत तो कोई न्यूरो स्पेशलिस्ट उनको मिलने से रहा, पहुंच नहीं पाएंगे, तो तुरंत वो हॉस्पिटल में जाएं तो कोई भी डॉक्टर उनको अटेंड कर सकता है, फिर उनको रेफर किया जाएगा, ये रहता है प्रोसेस, यही रहता है जी?
सही सही। हाँ, तो इसको हम मेडिकल टर्म्स में ड्रिप एंड शिप बोलते हैं।
जी
तो ड्रिप एंड शिप का मतलब है जो भी प्राइमरी केयर सेंटर को जाते हैं वो डॉक्टर, कोई भी न्यूरोलॉजिस्ट या न्यूरोसर्जन को अगर हमें कंफर्म हो गया कि ये ब्लीडिंग नहीं है, शिरा फटा नहीं है, तो इसे ब्लॉक के वजह से है, तो हम इंजेक्शन दे सकते हैं।
जी जी
वो इंजेक्शन जो मैं फोर एंड हाफ आवर्स में बताया, तो इंजेक्शन दे के तुरंत they can send to higher centre, refer कर सकते हैं।
हम्म जी रेफर कर सकते हैं। हाँ, ये ये
इसमें टाइम वेस्ट नहीं होता है, तो वो न्यूरो केयर सेंटर में पहुंच जाएंगे और हम उसके बाद इंटरवेंशन करके क्लॉट सही है, नहीं जाएगा।
जी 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 उसका आगे आपका जो ट्रीटमेंट होगा वो कर सके, तो सिवियरिटी तक नहीं जाएगा ये।
तो नंबर ऑफ सेल्स जो डैमेज होते हैं उसको हम कम कर सकते हैं।
जी जी बिल्कुल। संध्यारानी ସମ୍ବଲପୁର ଆମ ସହିତ ରହୁଛନ୍ତି ଜଣେ କଲର। ସନ୍ଧ୍ୟାରାଣୀ, ସ୍ୱାଗତ ଆପଣଙ୍କୁ, କୁହନ୍ତୁ କ'ଣ କହିବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛନ୍ତି?
ସାର୍ ମ୍ୟାଡ଼ାମ୍ ମୋର ଲେଫ୍ଟ ସାଇଡ଼୍ର ପାରାଲିସିସ୍ ବର୍ଷେ ଅଧେ ହେଲାଣି।
ହୁଁ ହୁଁ ଲେଫ୍ଟ ଲେଫ୍ଟ ହାତ ନା ଗୋଡ଼?
ଲେଫ୍ଟ ଗୋଡ଼ ହାତ ଗୋଡ଼ ହାତ ଦୁଇଟା ଯାକ।
ଦିଟା ଯାକ ଲେଫ୍ଟ ସାଇଡ୍, ଓକେ।
ହଁ।
ହଁ କୁହନ୍ତୁ ମ୍ୟାଡ଼ାମ।
उनको पैरालिसिस हुआ है।
जी जी।
ଠିକ୍ ହେଇନି ଆହୁରି।
ଏବେ ଆପଣଙ୍କର ଟ୍ରିଟମେଣ୍ଟ ଚାଲିଛି?
ହଁ, ଟ୍ରିଟମେଣ୍ଟ ଚାଲିଛି, ଫିଜିଓଥେରାପି କରୁଛି, ଆରେ ମେଡ଼ିସିନ, ଆୟୁର୍ବେଦିକ ମେଡ଼ିସିନ ବି ଖାଉଛି।
ହୁଁ ହୁଁ ତ କେତେ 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 ଦିନ ହେଲାଣି ମ୍ୟାଡ଼ାମ?
ହଁ, ଦେଢ଼ ବର୍ଷ ହେଲାଣି।
हम्म।
ତ ଏବେ ଆପଣ କ'ଣ ତାର ଚାହୁଁଛନ୍ତି କି ଠିକ୍ ହେଇପାରିବ କି ନାହିଁ, ସେ ନେଇକି କିଛି ଆଡଭାଇସ୍ ଚାହୁଁଛନ୍ତି?
ହଁ ହଁ।
अभी वो चल सकते हैं? अभी अभी चल पा रहे हैं?
ଦେଢ଼ ବର୍ଷ ହେଲାଣି।
ଏବେ ଏବେ ନାଇଁ, ଏବେ ଆପଣ ପୁରା ବିଛଣାରେ ଅଛନ୍ତି ନା ଆପଣ ଚାଲି ବୁଲି ପାରୁଛନ୍ତି?
ନାଇଁ ନାଇଁ, ମୁଁ ଉଠିକି ଚାଲାବୁଲା କରୁଛି, ମାତ୍ର ଠିକ୍ ହେଇନି।
हाँ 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 हाँ। अच्छा, नहीं वो चल फिर पा रहे हैं, अ, लेकिन
ओके।
ହୁଁ।
बेडरिडन नहीं है, चल फिर पा रहे हैं, डेढ़ डेढ़ एक डेढ़ साल से हो गया, लेकिन उनको ये होगा ठीक होगा कि नहीं, ट्रीटमेंट भी चल रहा है इन बिटवीन।
डेढ़ साल पहले उनके हो गया है। हाँ हाँ। तो इसमें दो चीज़ समझना है उनको। पहला चीज़ है उनको ये स्ट्रोक जो हुआ है उसका अभी ट्रीटमेंट होगा, टैबलेट, एस्पिरिन टैबलेट्स देंगे डॉक्टर, डेफिनेटली वो न्यूरोलॉजिस्ट में कंसल्ट किए होंगे तो वो टैबलेट्स दिए होंगे, और फिजियोथेरेपी है, वही है करंट ट्रीटमेंट।
जी। हम्म जी। जी।
पर जैसे मैं पहले बताया था, इसको रिकरेंट स्ट्रोक, बार बार उनको स्ट्रोक नहीं होना है, इसके लिए उनको इन्वेस्टिगेशन करना पड़ेगा, जैसे हार्ट का एकोकार्डियोग्राम, ईसीजी करना पड़ेगा, और जो ब्लड वेसल ब्रेन को जाते हैं इसको भी स्क्रीन करना पड़ेगा।
जी। हम्म हम्म
कैरोटिड डॉपलर बोलते हैं, उसमें वो कोलेस्ट्रॉल बैठा है कि नहीं।
जी।
कुछ लोगों को वो बहुत मोर देन 60% ब्लॉक है तो स्टेंटिंग डालना पड़ सकता है, जिससे वो बार बार स्ट्रोक होने को प्रिवेंट कर सकते हैं।
हम्म हम्म जी। इसमें एक चीज़ देखा गया है कि पेशेंस लोग हार जाते हैं, जैसे इन, इनको डेढ़ साल हो गया तो यहाँ पे ट्रीटमेंट तो चलता रहता है, लेकिन फिर से नॉर्मल ज़िंदगी जी पाने का वो जो पेशेंस है वो चला जाता है।
हम्म, हम्म, हाँ, सही है।
तो इसके साथ एक काउंसलिंग का भी कितना ज़रूरत है, ये भी आपसे जानना चाहेंगे। एक कॉलर हैं, पहले उनका कॉल ले लेंगे। देवेंद्र कॉल କରିଛନ୍ତି ନିମାପଡ଼ାରୁ। ଦେବେନ୍ଦ୍ର କୁହନ୍ତୁ। ଦେବେନ୍ଦ୍ର ଶୁଣିପାରୁଛନ୍ତି?
ଆଜ୍ଞା ଆଜ୍ଞା ନମସ୍କାର।
ଆଜ୍ଞା କୁହନ୍ତୁ। ନମସ୍କାର।
नमस्कार।
ମୁଁ ଆଜ୍ଞା ମୋର ଏମିତି ଡାଇବେଟିସ୍ ଅଛି, ମୋର ପୂର୍ବରୁ ଡାଇବେଟିସ୍ ସାତ ଆଠ ବର୍ଷ ହେଲାଣି ଡାଇବେଟିସ୍ ଅଛି।
ହୁଁ ହୁଁ
ମୋର ବାଁ ଆଣ୍ଠୁ ଆଉ ଡାହାଣ ଆଣ୍ଠୁ ପ୍ରଥମେ ଆଗ ଟକ୍ ଟକ୍ ହେଇ ଫୁଟିଲା, ତାପରେ ଟିକେ ଦରଜ ହେଲା, ତାପରେ ମୁଁ କ୍ୟାପିଟାଲ ହସ୍ପିଟାଲରେ ଦେଖେଇଲି, ଅର୍ଥୋପେଡ଼ିକ୍ସରେ ଦେଖେଇଲି।
ହୁଁ ହୁଁ ହୁଁ
ଦେଖେଇଲା ପରେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଡାହାଣ କାନ୍ଧ ଆଉ ବାଁ କାନ୍ଧ, କାନ୍ଧର ଯୋଉ ଜଏଣ୍ଟ ମାନେ ଖୁଆର ଜଏଣ୍ଟ, କାନ୍ଧ ଆଉ ଖୁଆର ଯୋଉ ଜଏଣ୍ଟ ସେ ଦିଟାକ ଅତି ଅତ୍ୟଧିକ ପେନ୍ ହଉଛି, ମାନେ ଶୋଇ ହଉନି ମୋଟେ, ଶୋଇ ହଉନି, ହାତ ପଛପଟକୁ ବୁଲେଇ ହଉନି, ଏମିତିକି ଗୋଟେ ମଶା ବି ଦେହରେ ବସିଲେ ତାକୁ ବୁଲେଇକିରି ବାଡେଇ ହଉନି, ଆଙ୍ଗଲ ହଉନି ମୋଟେ, ଫୋଲ୍ଡ କରୁନି, ହାତ ଫୋଲ୍ଡ କରୁନି।
ହୁଁ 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 ଆଚ୍ଛା। ହୁଁ
ତାପରେ ଶୋଇଲେ ଅଧିକା ଯନ୍ତ୍ରଣା ହଉଛି, ଲାଟ୍ରିନରେ ବି ଏମିତି ଇଏ କରି ହଉନି, ୟୁଜ୍ କରି ହଉନି, ମଗ୍ ୟୁଜ୍ କରି ହଉନି ରାଇଟ୍ ରାଇଟ୍ ହ୍ୟାଣ୍ଡରେ,
ହୁଁ ହୁଁ ଆଚ୍ଛା। ହାତରେ କୌଣସି କାମ ଆପଣ ଠିକ ଭାବରେ କରିପାରୁନାହାନ୍ତି?
ହାତରେ ଡାହାଣ ହାତରେ କିଛି କାମ କରିପାରୁନି, ଅସୁବିଧା ହଉଛି ଡାହାଣ ହାତ ବାଁ ହାତରେ ଶୋଇଲେ।
ଆଜ୍ଞା। ତ ଆପଣଙ୍କୁ ଭୟ ରହୁଛି କି ଆପଣଙ୍କୁ ମାନେ ଆଗକୁ ଆଟାକ୍ ହେଇପାରେ, ଏ ପ୍ରକାର କିଛି ମାନେ ପ୍ରଶ୍ନ କ'ଣ ରଖିବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛନ୍ତି?
ମୁଁ ଚାହୁଁଛି ଏଇଟା କଣ କୋଉଥିପାଇଁ ହଉଛି ମୋର ମୋର କିନ୍ତୁ ଡାଇବେଟିସ୍ ଅଛି, ୱେଟ୍ ବି ଅଧିକା ମୋର ହଣ୍ଡ୍ରେଡ କେଜି ହଉଛି, ହଣ୍ଡ୍ରେଡ ହଉଛି ମୋର ହଉଛି ୱେଟ୍।
ଆଜ୍ଞା।
ଏଇଟା କିଛି ହାର୍ଟ ଆଟାକ୍ ଫାର୍ଟ ଆଟାକ୍ କି କୌଣସି ଏମିତି ଗୁରୁତର ରୋଗ ଆଡ଼ିକି ଇଏ କରୁଛି କି ଆଗଉଛି କି?
बिल्कुल बिल्कुल, हमें हमें प्रश्न आपणकर रखुछु डॉक्टर राव आगे। डॉक्टर साहब, इनका बोलना है कि वेट अराउंड हंड्रेड केजीज है इनका, डायबिटिक के मरीज़ हैं, डायबिटीज़ के मरीज़ हैं, साथ ही साथ उनके दोनों, पहले तो घुटनों में उनको एक आवाज़ आती थी जो हड्डियों के यहाँ पे लॉक होता है जिससे वो आवाज़ आती थी, उन्होंने डॉक्टर्स को दिखाया, ट्रीटमेंट भी चला, उसके बाद उनके दोनों कंधे अभी काम नहीं कर पा रहे, मतलब सही से ही उनको हाथ से जो काम करना चाहिए वो नहीं कर पा रहे हैं।
हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म। नहीं कर पा रहे हैं।
तो उनका ये बोलना है कि क्योंकि उनको डायबिटीज़ है और वेट भी ज़्यादा है तो किसी बड़ी बीमारी की तरफ तो नहीं बढ़ रहे हैं।
हाँ, तो रिस्क फैक्टर है स्ट्रोक का।
जी।
तो पहला चीज़ है स्मोकिंग। स्मोकिंग सबसे इम्पॉर्टेंट रिस्क फैक्टर है। Tobacco, any form of tobacco, specially smoking risk factor है।
जी।
तो स्मोकिंग को बंद करना पड़ेगा या स्मोकिंग नहीं करना है। दूसरा है डायबिटीज़ और हाइपरटेंशन, इन दोनों का ट्रीटमेंट है शुगर कंट्रोल में रखना है और बीपी कंट्रोल में रखना है।
हम्म।
बहुत बार देखते हैं कि लोग क्या गलती करते हैं, दवाई लेते हैं, कुछ महीने के बाद सब नॉर्मल हो गया, शुगर नॉर्मल हो गया, छोड़ देते हैं।
छोड़ देते।
वही मिस्टेक होता है, उसका कंटिन्यू करना पड़ता है।
हम्म।
लाइफ लॉन्ग मेडिसिन आपके फिजिशियन को दिखाइए और उसको मॉनिटरिंग करते रहिए, दवाई डोसेज एडजस्ट करना पड़ेगा।
हम्म। हम्म। जी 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 जी।
और फोर्थ इंपॉर्टेंट कारण है ओबिसिटी, मतलब मोटापन, वेट ज़्यादा होना और लेथार्जिक लाइफस्टाइल, जो ज़्यादा एक्टिविटीज़ नहीं करते, जो एक्सरसाइज, वॉकिंग सो वो नहीं करते, उनमें भी ये रिस्क है।
मोटापा। जी जी। हम्म। हम्म। जी।
जिनको भी डायबिटीज़, हाइपरटेंशन, लेथार्जिक लाइफस्टाइल है, इनको एक कोलेस्ट्रॉल बैठने के लिए ब्लड वेसल के अंदर बहुत ज़्यादा चांसेस है, तो स्ट्रोक होने का चांस है।
जी। एक और कॉलर हैं सर। जी, एक और कॉलर हैं, अभी काफ़ी देर से वेट कर रहे हैं। प्रशांत, भुवनेश्वर प्रशांत कॉल କରିଛନ୍ତି। प्रशांत କୁହନ୍ତୁ, କ'ଣ ସମସ୍ୟା ରହିଛି ଆପଣଙ୍କର? ପ୍ରଶାନ୍ତ ଶୁଣିପାରୁଛନ୍ତି?
ହ୍ୟାଲୋ।
ଆଜ୍ଞା କୁହନ୍ତୁ, କ'ଣ ସମସ୍ୟା ରହୁଛି?
हाँ हाँ, नमस्ते सर।
नमस्ते, बोलिए
हेलो सर, नमस्कार।
ଆଜ୍ଞା ଶୁଣିପାରୁଛନ୍ତି?
बोलिए बोलिए, सुनाई दे रहा है, बोलिए बोलिए।
ଆଜ୍ଞା କୁହନ୍ତୁ, ସମସ୍ୟା କୁହନ୍ତୁ।
हाँ, ये तो कोलेस्ट्रॉल ज़्यादा रहेगा तो उसके लिए कुछ लिपिकेशन कुछ बोल सकते हैं सर?
ଠିକ ସ୍ପଷ୍ଟ ହଉନି ଆପଣଙ୍କ କଥା, ଆପଣ ଓଡ଼ିଆରେ ବି ପଚାରି ପାରିବେ, କିଛି ଅସୁବିଧା ନାହିଁ, କିନ୍ତୁ ଆପଣଙ୍କ କଥା ଟିକେ ସ୍ପଷ୍ଟ ହଉନି ସାର୍।
ହଁ ମ୍ୟାଡ଼ାମ, ମୁଁ କହୁଥିଲି କ'ଣ କି ଡାଇବେଟିସ୍ ଯଦି ବର୍ଡ଼ର ଲାଇନ୍ ରହୁଛି ଆଉ ତାପରେ କୋଲେଷ୍ଟ୍ରଲ୍ ଟିକେ ସେଇ ବର୍ଡ଼ର ଲାଇନ୍ ପାଖାପାଖି ରହୁଛି, ତା ପାଇଁ କ'ଣ କିଛି କରିବାକୁ ପଡ଼ିବ କି ଟିକେ?
ହୁଁ ଆଜ୍ଞା बिल्कुल, वो अभी जो आप बताए कि
Same same I think diabetes का कंट्रोल कीजिए, दवाई रेगुलरली लीजिए, अपने फिजिशियन के पास फॉलोअप कीजिए।
हाँ
तो अगर डायबिटीज़ अभी कंट्रोल में है तो स्ट्रोक होने का चांसेस भी कम हो जाते हैं।
जी बिल्कुल सर, ये न्यूरो इंटरवेंशन का क्या महत्व होता है इस पूरे, अगर इतने सारे प्रॉब्लम्स के साथ कोई है, हाइपरटेंशन है, डायबिटीज़ है, नहीं तो फिर शायद फीट्स आ रहे हैं, तो ये न्यूरो इंटरवेंशन होता क्या है, ये कब होना चाहिए और हमारे यहाँ कहाँ कहाँ ये फैसिलिटी अवेलेबल है?
हम्म। हाँ, तो न्यूरो इंटरवेंशन जो है, मतलब जैसे हार्ट के लिए एंजियोग्राम्स, एंजियोप्लास्टी करते हैं, वैसे ही पैर में फेमोरल आर्टरी बोल के है, वो आर्टरी से कैथेटर और वायर लेके जाके ब्रेन के वेसल्स को हम ट्रीट करते हैं।
जी। जी।
तो ये मिनिमली इन्वेसिव ये एडवांसमेंट है न्यूरो साइंसेस में ये एडवांसमेंट है।
जी।
ये जस्ट 15 इयर्स, 10 टू 15 इयर्स के पहले ही डेवलप हुआ था, बहुत साल से है पर बहुत आगे बढ़ा है ये।
जी। हम्म।
तो इसमें क्या करते हैं, इसमें स्किन इंसिशन नहीं लगता है, खोपड़ी ओपन ओपन नहीं करते हैं, स्कल को ओपन नहीं करते हैं। तो न्यूरो इंटरवेंशन में क्या क्या ट्रीटमेंट होता है, अगर कोई स्टेंटिंग करना है ब्रेन के अंदर, कोई क्लॉट निकालना है, तो बिना ओपन किए हम ब्लड वेसल के थ्रू ही जाके ये सब काम कर सकते हैं।
जी। जी। कर सकते हैं। जी।
तो ये जैसे कार्डियक डेवलप हुआ है, हार्ट का ट्रीटमेंट डेवलप हुआ है, उतना अच्छा ये रिसेंटली डेवलप हुआ है।
जी।
तो मेजर सिटीज़ में है अभी आ, काम सब चल रहा है इसका, तो और बहुत आगे जाना है।
हम्म।
I think it may take few more years.
ji. हम्म।
सबसे पहले है पीपल शुड अंडरस्टैंड, मतलब पीपल को एजुकेट करना है कि ये न्यूरो इंटरवेंशन क्या है।
बिल्कुल, मैं इसी के साथ थोड़ा सा आपसे जोड़ूंगी न्यूरो इंटरवेंशन के साथ। जो कोई भी पैरालिटिक अटैक में है या गुजर रहे हैं इस चीज़ से, इनको इनका असेसमेंट कितना ज़रूरी है, इनका इनके साथ काउंसलिंग की कितनी ज़रूरत रहती है?
हाँ, तो मेनली जिसको स्ट्रोक हो गया है उनका मेन प्रॉब्लम क्या रहता है यूजुअली, अगर हेड ऑफ द फैमिली को स्ट्रोक हुआ है तो पूरा फैमिली स्ट्रक्चर कोलैप्स हो जाते हैं।
जी। जी।
तो वो सोचने लगते हैं उनका फैमिली का देखभाल कौन करेगा, स्कूल का फीस या शादी करना है बेटी को, तो ये सब प्रॉब्लम हो जाता है।
हम्म। जी। जी।
सो काउंसलिंग बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है इनमें। तो फिजियोथेरेपी एक पार्ट है, कॉग्निटिव थेरेपी बोलते हैं, वो भी सेकेंड पार्ट है।
जी। जी। जी।
तो ये न्यूरो न्यूरोलॉजिस्ट या साइकेट्रिस्ट, न्यूरोसर्जन किसी के पास जाना है, क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट, कॉग्निटिव थेरेपी करवाना है, उनका कॉन्फिडेंस बढ़ाना है और उनको बताना है कि कितना इम्प्रूवमेंट हो सकते हैं और कितना इनका चांसेस है बार बार होने का।
जी। हम्म। हम्म।
अगर वो एक्सप्लेन करेंगे तो उनका कॉन्फिडेंस बढ़ जाता है।
जी। तो Odisha में न्यूरो इंटरवेंशन के कितने, आप जैसे बोले कि अभी डेवलप हुआ है और डेवलप होना है इसको, तो ये जो टर्म है ये कुछ नया हो जाता है लोगों के लिए, क्योंकि ज़्यादातर लोग इतने मेडिकली एजुकेटेड नहीं होते जिनको पता नहीं चल पाता है।
हम्म, हम्म, हाँ सही।
तो नॉर्मली हॉस्पिटल्स में जाएं तो उनको कोई एडवाइस देगा कि आपको न्यूरो इंटरवेंशन की ज़रूरत है, या फिर इसको कैसे एक नॉर्मल एक आम इंसान कैसे समझे इसको?
हाँ, तो स्ट्रोक के ट्रीटमेंट दो है, एक है ब्लड वेसल से इंजेक्शन देना, दूसरा है न्यूरो इंटरवेंशन।
जी। जी।
तो ये बेसिक समझना चाहिए।
जी।
तो आपको इंजेक्शन दे दिए हैं तो तुरंत आपको जो भी डॉक्टर ट्रीट कर रहे हैं तो उनको पूछना पड़ेगा न्यूरो इंटरवेंशन ये हॉस्पिटल में होता है कि नहीं।
जी, जी, जी।
नहीं है तो हायर सेंटर जो भी है उसमें रेफर रेफर कीजिए जहाँ ये मिलता है, क्योंकि टाइम रहता है।
जहाँ ये मिलता है। जी। जी।
ये इंजेक्शन देने के लिए फोर एंड हाफ आवर्स है, ये इंटरवेंशन करेंगे सिक्सटीन आवर्स तक टाइम है।
हम्म। हम्म।
तो जो भी प्राइमरी सेंटर में रहते हैं उधर वो ऑटोमेटिकली पहुंच जा सकते हैं।
हम्म।
तो कटक और भुवनेश्वर में ये हो सकता है। हमारे हाईटेक में अभी रिसेंटली हमने न्यूरो इंटरवेंशन डिपार्टमेंट शुरू किया है, तो पूरा फुल फ्लेड सेंटर है, कैथ लैब है, सब कुछ हमने डेवलप किया है।
जी। जी।
They can come to a higher centre so that we can do further treatment to them.
ये जो 16 घंटे की बात आपने कही है, ये होता है न्यूरो इंटरवेंशन का टाइम। पहला तो आपने बोला साढ़े चार घंटे में आ, कोई तुरंत अपना ट्रीटमेंट शुरू करा दे, फिर आगे का अगर ज़रूरत है then it will be advised और रेफर भी हो सकता है इस केस को पूरी तरह से।
हाँ हाँ, ये अक्यूट स्ट्रोक के लिए है, अगर स्टेंटिंग करना है तो वो बाद में भी आ सकते हैं।
जी। जी, तो ब- बच्चों में और बड़ों में, अ, जैसे कि ज़्यादा एज वाले लोग हो गए, मिडिल एज के, बहुत सारे कैटेगरीज आ जाते हैं फिर सर, तो उनका ये ट्रीटमेंट का प्रोसेस सेम रहता है कि बच्चों के लिए अलग रहता है? बहुत छोटे छोटे बच्चों को कभी कभी फीट्स आता है और अ, बहुत बार देखा गया है कि fits leads to paralytic attacks even, तो इसमें अ, एक अ, जो पेरेंट्स होते हैं ना, उनको डर लगने लगता है कि बच्चा तो अभी आगे नहीं चल पाएगा।
सही।
सो बच्चों के व- क्षेत्र में बोलिए या बड़ों के, ये कितने चांसेस होते हैं कि ये लोग फिर से एक नॉर्मल ज़िंदगी जी पाएँ, ये कितना?
तो न्यूरो साइंस इतना एडवांस्ड हो गया है अभी, तो इनका फर्दर कुछ लोगों को दवाई शुरू कर देते हैं, बेसिक दवाई पे रखते हैं, उनको फिर लाइफ में फिट्स ही नहीं आता है और हम उनको ई ई जी बोलते हैं, उसके मॉनिटर करते हैं, कभी कभी दवाई बंद कर देते हैं और सिर्फ ई ई जी मॉनिटरिंग के साथ रखते हैं।
जी। जी।
तो न्यूरो साइंस का एडवांसमेंट इतना अच्छा है कि इनका लाइफस्टाइल नॉर्मल हो सकता है, they can lead a normal lifestyle without any major deficits.
जी।
तो उसमें चांसेस हैं। तो लोगों को ये समझना चाहिए कि please go to a higher centre, उसमें डेफिनेटली ट्रीटमेंट मिलेगा आपको, उसके बाद आपके डॉक्टर के साथ फॉलोअप कर सकते हैं आप,
हम्म। जी। बिल्कुल, सबसे बड़ी बात है कि इसको नेग्लेक्ट ना करें। अगर आपको कुछ भी Symptoms आते हैं, जैसे आपने बताया कि सुन हो रहा है हाथ, स्टिफनेस आ रहा है, कुछ भी हो रहा है बॉडी में, अगर आपके कुछ भी चेंजेस हो रहे हैं या आपको लग रहा है कि ये मुझे किसी बड़ी प्रॉब्लम में डाल सकता है, तो ये आपको तुरंत डॉक्टर के पास जाना चाहिए।
नेग्लेक्ट ना करें।
ଇଏ ଗୋଟେ ବହୁତ ବଡ଼ ପରାମର୍ଶ Dr Tejus Rao ଆମକୁ ଦେଉଛନ୍ତି ଏଠି କି ଯଦି ବି କୌଣସି ପ୍ରକାର ଲକ୍ଷଣ ଦେଖାଯାଉ ନା କାହିଁକି, କିଛି ବି କୌଣସି ବି ବଡ଼ ବେମାରୀକୁ କନେକ୍ଟ କରିପାରେ, ଇଏ ଆଶଙ୍କାକୁ ଆମେ ଏଡ଼େଇବା ନାହିଁ। ଯଦି କିଛି ବି ଆମକୁ ଲକ୍ଷଣ ଦେଖାଯାଉଛି ବା ଆମକୁ ଲାଗୁଛି କି ପରବର୍ତ୍ତୀ ସମୟରେ ଆମକୁ ପ୍ୟାରାଲିଟିକ୍ ଷ୍ଟ୍ରୋକ୍ ବା ଆଟାକ୍ ହେଇପାରେ, ତ ଯେମିତି କହିଲେ କି ଗୋଲ୍ଡେନ୍ ଆୱାର, ବହୁତ ଜଲ୍ଦି ଯଦି ଷ୍ଟ୍ରୋକ୍ ହେଉଛି ତାହେଲେ ଚ- ତିନିରୁ ସାଢ଼େ ଚାରି ଘଣ୍ଟା ଭିତରେ ଆପଣ ଯେକୌଣସି ଡାକ୍ତରଙ୍କ ପାଖରେ ପହଞ୍ଚନ୍ତୁ। ପରବର୍ତ୍ତୀ ସମୟରେ ସିଏ ଆପଣଙ୍କୁ ଆଡ଼ଭାଇସ୍ କରିବେ କି ଆପଣଙ୍କୁ ଆଗକୁ ଆଉ କ'ଣ ଟ୍ରିଟମେଣ୍ଟ ଦରକାର। ନହେଲେ ବି ଯଦି ଲାଗୁଛି କି ମୋର ଗୋଟେ ପଟ ଗୋଡ଼ ହାତ କାମ କରୁନି, ଶୂନ ହେଇଯାଉଛି, କିଛି ସମୟ ଭିତରେ ଷ୍ଟିଫନେସ୍ ଆସୁଛି ବା ଅନେକ ଗୁଡ଼ିଏ ଲକ୍ଷଣ ଏହାର ଥାଏ, ଯଦି ବି ସେମିତି କିଛି ସମସ୍ୟା ଦେଇକି ଆପଣ ଗତି କରୁଛନ୍ତି ତେବେ ତୁରନ୍ତ ଡାକ୍ତରଙ୍କ ପରାମର୍ଶ ନିଅନ୍ତୁ। ଏହା ହିଁ Dr Tejus Rao ଆମକୁ ବର୍ତ୍ତମାନ ଏଠାରେ ଆଡ଼ଭାଇସ୍ କରୁଛନ୍ତି। ବହୁତ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ Dr Tejus Rao ଦେବା ପାଇଁ ଚାହିଁବୁ, neuro surgeon and neuro interventionist, Hitech Medical College and Hospital ଆମ ସହିତ ଥିଲେ। सर, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। ये काफ़ी मुझे लगता है जिन लोग जितने लोगों ने भी कॉल किया था, जितने लोग देख रहे हैं, उनको बहुत एक अच्छी एडवाइस मिल, मिल रही होगी, क्योंकि ज़्यादातर लोग नहीं जानते कि न्यूरोलॉजी में हम कहाँ तक एडवांस हो चुके हैं। यहाँ पर भी उनको वो सारी फैसिलिटीज़ मिल सकती हैं जो जिसको लेने के लिए उनको दूसरे स्टेट्स में जाना पड़ता है या फिर बाहर जाना पड़ता है। बहुत बहुत धन्यवाद आपकी सारी एडवाइस के लिए सर।